रूस को लंबे समय तक मजबूती से जवाब देने वाला यूक्रेन अब कमजोर होता दिख रहा है, क्योंकि लंबे समय से युद्ध लड़ते हुए अब यूक्रेन के पास गोला बारूद और अन्य सैन्य संसाधनों की भारी किल्लत शुरू हो गई है। इसकी बड़ी वजह यह है कि यूक्रेन को America जैसे पश्चिमी देशों से मिलने वाली मदद कम हुई है और जो थोड़ी बहुत मदद मिल भी रही है वो समय पर नहीं मिल पा रही है। यूक्रेन की बड़ी मुश्किल यह भी है कि अमेरिकी मदद न मिलने पर उसके पास कोई दूसरा उपाय या कहें कि Plan-B भी नहीं है। यूक्रेन के विदेश मंत्री दिमित्री कुलेबा ने स्वीकार किया कि रूसी हमलों का जवाब देने के लिए यूक्रेन के पास अमेरिकी सहायता का कोई विकल्प नहीं है। बुधवार को एक इंटरव्यू में कुलेबा ने यह भी दावा किया कि यूक्रेन द्वारा मांगी जा रही सहायता को पूरा करने के लिए पश्चिमी राज्यों के पास पर्याप्त संसाधन है। यूक्रेन की मदद पूरा करने के प्रयासों को तेज करना चाहिए। अमेरिकी मदद समय पर नहीं मिलने की स्थिति में अन्य विकल्पों के बारे में पूछे जाने पर यूक्रेनी विदेश मंत्री ने कहा कि उनका देश केवल America और अपने सहयोगियों पर भरोसा कर सकता है। उन्होंने साफ कहा कि हमारे पास Plan-B नहीं है, हमें प्लान ए पर ही पूरा भरोसा है। यूक्रेनी विदेश मंत्री ने नेटो प्रमुख जेंस स्टोल्टेनबर्ग की हालिया टिप्पणियों का हवाला देते हुए यह भी कहा कि यूक्रेन हमेशा उन्हीं संसाधनों से लड़ेगा जो उसे दिए गए हैं। उन्होंने आगे कहा कि यूक्रेन को जो दिया जाता है वो दान नहीं है, ये नेटो की सुरक्षा और अमेरिकी लोगों की समृद्धि की सुरक्षा में किया जाने वाला एक निवेश है। इस सप्ताह की शुरुआत में व्हाइट हाउस राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के प्रवक्ता जॉन किर्बी ने स्वीकार किया कि America ने नए साल से ठीक पहले यूक्रेन को अंतिम सुरक्षा सहायता पैकेज प्रदान किया है। उन्होंने ये भी कहा कि किसी भी तरह की अतिरिक्त सहायता के लिए कांग्रेस का अनुमोदन जरूरी है। हालांकि एक बात साफ है कि यदि यूक्रेन को अमेरिकी मदद नहीं मिलती है तो युद्ध में रूस का मुकाबला करना उसके लिए निश्चित तौर पर कठिन होगा और उधर अमेरिकी मदद में तब तक बाधा बनी रहेगी जब तक कि व्हाइट हाउस में रिपब्लिकन सांसदों की विभिन्न सीमा नीति सुधारों की मांग पर डेमोक्रेट सांसद सहमत नहीं हो जाते हैं। अमेरिकी सांसदों के इस आपसी विवाद में यूक्रेन को मिलने वाला लगभग 60 बिलियन डॉलर का सहायता पैकेज रुका हुआ है।